हमारे गांव का आज यानी पिचहत्तर परसेंट पॉलीथीन क्लोज हो चुकी है। दुकानों से पॉलीथीन भी हटा दी हमने। कुछ दुकानों पे दिखाऊंगा जब।
आने आने वाले समय में भाई साहब एक एक और चीज़ है, आने वाले समय में आप वादा कर रहे हैं कि राजगढ़ जिले का सबसे स्वच्छ गांव सुल्तानिया रहेगा।
नहीं सर, राजगढ़ जिले का थोड़ी ना, मध्य प्रदेश का, पूरे मध्य प्रदेश का टॉप लेवल का गांव सुल्तानिया को बनाएंगे हम लोग।
तो बहुत अच्छा मिशन है सर, मध्य प्रदेश का टॉप लेवल का गांव राजगढ़ जिले का सुल्तानिया गांव बनेगा, सरपंच साहब वादा कर रहे हैं। जी नमस्कार राजगढ़ वासियों, मेरा नाम कृष्णपाल राठौर है और आप MHARO RAJGARH का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। ये पीछे जो पंचायत भवन है, ये पंचायत भवन सुल्तानिया का पंचायत भवन है और आज हम आपको इस गांव का भ्रमण करवाने वाले हैं। गांव का भ्रमण इसलिए करेंगे क्योंकि ऐसा दावा किया जा रहा है कि राजगढ़ जिले का सबसे स्वच्छ गांव सुल्तानिया बना है और नवनिर्वाचित सरपंच जो चुन करके आए हैं, जनता ने जिन्हें चुना है, उन्होंने एक महीने के भीतर इस गांव को बेहतर से बेहतर साफ सफाई करने की इसमें कोशिश की है। चलिए इस गांव का पूरा भ्रमण करवाते हैं आपको और जो कमियां हमें इस गांव में लगी है वो भी हम सरपंच साहब से बातचीत करेंगे और राजगढ़ वासियों को ये बता देते हैं कि सरपंच साहब का ये सपना है कि ये मध्य प्रदेश का सबसे साफ गांव बने। तो खूबियां और कमियां दोनों गिनवाएंगे। चलिए सरपंच साहब के साथ चलते हैं और इस गांव का भ्रमण करते हैं। नवनिर्वाचित सरपंच है, सबसे पहले स्वागत है भाई साहब,
नमस्कार जी,
आपका परिचय भी जानना चाहेंगे।
मेरा नाम सर जितेंद्र कुमार हाथिया है और इस ग्राम सुल्तानिया का सरपंच हूँ मैं, नवनिर्वाचित सरपंच। गांव वालों का काफ़ी अच्छा आशीर्वाद मिला मुझे, सभी लोगों ने बहुत बढ़िया आशीर्वाद दिया, जो कि आज प्रदेश स्तर की टॉप लेवल की जीत सरपंच के मामले में हमारी हुई है। उसी तरीके से हम भी चाहते हैं कि हम खरा उतरे लोगों के नज़रों में।
बिल्कुल भाई साहब, मन लगाकर काम कीजिएगा। और भाई साहब ने भी फ़ोन किया था कि हम नवनिर्वाचित सरपंच है और हमने हमारे गांव को साफ़ सुथरा बना दिया है। तो चलिए गांव की ओर चलते चलते बातचीत करते हैं भाई साहब। और ये साफ़ सफाई का जो मामला है ये कब से शुरू हुआ और आपने कैसे सोचा कि हमारे गांव को साफ और स्वच्छ बनाया जाए?
सर आठ तारीख को चुनाव हुआ था। आठ तारीख को शाम को जैसे जीत की खुशी हम लोगों को मिली, उस जीत के साथ साथ ही हमने लगा तो तुरंत मॉर्निंग से ही नौ तारीख से सफाई का कार्य स्टार्ट कर दिया था। पूरे गांव के अंदर गंदगी का चारों तरफ सैलाब भरा पड़ा हुआ था। इतना खतरनाक सैलाब था कि मतलब कहीं ना कहीं हमें यह शर्मिंदगी महसूस होती है कि हम सुल्तानिया गांव के नागरिक हैं और इतनी गंदगी यहाँ पे है। लेकिन उसी गंदगी को एक मिशन बनाया मैंने और मिशन बना करके मेरी टीम ने पूरा मिशन बनाया और पूरी टीम ने मेरा अच्छा साथ दिया, गांव वासियों ने मेरा अच्छा साथ दिया और सबने साथ साथ दिया। उन्हीं के साथ को हमने आगे बढ़ाते हुए आज पूरे नगर के अंदर आप घूम जाइए, आपको कहीं भी गंदगी पड़ी मिले तो आप हमें बिल्कुल बता सकते हैं कि सर ये गंदगी है डेली।
सुल्तानिया के लोग भी सुन रहे हैं, क्योंकि पक्ष विपक्ष दोनों होता है। अगर कहीं पर गंदगी मिले तो सरपंच साहब को पर्सनल व्हाट्सअप नंबर या मुझे व्हाट्सअप नंबर पर फ़ोटो खींच कर भेजिएगा। मैं आपसे वादा कर रहा हूँ, गंदगी विद इन अ मिनट उठ जाएगी। यानी कि डेढ़ दो घंटे में अगर आपके घर के सामने भी कुछ गंदगी है, आप सुल्तानिया के निवासी हैं और गंदगी यदि आपको दिख रही है तो निश्चित तौर पर यह वादा कर रहा हूँ, सरपंच साहब आपसे भी ले रहा हूँ, दो घंटे के अंदर गंदगी साफ हो जानी चाहिए।
सर हमने क्या है कि यहाँ पे एक पंचायत का स्पेशल नंबर लोगों को बांटा है ग्रामवासियों में, और उस स्पेशल नंबर में हमने ऐसा रखा है कि जहाँ पर भी लोगों को गंदगी दिखे आप है ना उसका फ़ोटो खींचो, फ़ोटो खींच करके तुरंत आप हमें सेंड करो, चौबीस घंटे के अंदर हम आपको तुरंत उसकी सफाई करके दिखाएंगे।
ये एक बार आसपास कैमरा घुमाकर दिखा दीजिए, साफ स्वच्छ रोड है। और ये जो मिशन है ये राजगढ़ ज़िले के हर एक गांव वाले देखें और राजगढ़ ज़िले का सबसे स्वच्छ गांव सुल्तानिया कितने दिनों में बनाया भाई साहब आपने?
ये सर अभी महीना भर भी नहीं हुआ पूरा, नौ तारीख।
एक, एक महीने के अंदर आपने थाना की
हाँ, आज लगभग चौबीस पच्चीस दिन हो रहे हैं। हाँ एक महीना तो हाँ शपथ ग्रहण को मेरा एक सौ महीना हो गया लगभग, और शपथ ग्रहण के पहले से ही हमने काम स्टार्ट कर दिया था वैसे, पर कुछ काम में पहले पहले हम स्लो थे, लेकिन शपथ ग्रहण के बाद में हम फास्ट हो गए। तो शपथ ग्रहण के बाद से लेकर तो आज तक हमें एक महीना हो गया, लगभग एक महीना एक दिन हो रहा है आज।
एक महीना एक दिन। ये देखिए, ये पहल होती है। राजगढ़ ज़िले के नवनिर्वाचित सरपंच देखें तो भाई साहब से सीखें और आपके गांव को भी आप स्वच्छ बनाएं। देखिए क्या होता है कि कमियां हर की, हर किसी गांव में होती है, हर कहीं पर कमियां होती है, लेकिन उन कमियों को जनता के सामने यदि आप रखते हैं, उन कमियों को जनता से मिलकर आप निपटते हैं तो निश्चित तौर पर वो कमी दूर होती है। ये ग्राम पंचायत सुल्तानिया है और ये नवनिर्वाचित सरपंच है। अच्छा सरपंच साहब, एक चीज़ और मैं क्लियर करना चाह, चाहता हूँ। लोग आरोप लगाते हैं कि भाई पैसे लेकर वीडियो बना दिया है, तो एक रुपया भी लिया है क्या मैंने आपसे?
नहीं सर, ये इस जगह कहने वाले गलत कहते हैं, मेरे से आपने एक रुपया भी नहीं लिया, ना कोई ऐसी डिमांड हुई। आपका कॉल आया मेरे पास, सर हम आपके गांव में आ रहे हैं, तारीफ सुन रहा है आपकी, तो मैंने कहा सर स्वागत है आपका। किसी ने कोई एक रुपया नहीं लिया, ना कोई आज तक डिमांड करी मेरे से किसी ने।
चलिए ये चीज़ क्लियर हो गई। राजगढ़ के लोगों, हम अपनी जगह ईमानदार है। और भाई साहब ने भी कॉल किया था कि आप हमारे गांव में आकर के साफ़ सफाई का जो हमने रकबा रचा है एक महीने के अंदर वो दिखाएं। एक बार ये रोड दिखा दीजिए।
यहाँ पे जो आप देख रहे हैं, यहाँ पे लगभग बारह ही महीना कीचड़ रहता था, बारह ही महीना पानी भरा रहता था यहाँ। लेकिन हम लोगों की जब से पहल स्टार्ट हुई है इस गांव के अंदर स्वच्छता का मिशन हम लोगों ने जिस जब से मेरी पूरी टीम ने बीड़ा उठाया है, उस दिन की कंडीशन है कि आज यहाँ ग्रामवासियों से भी पूछ लीजिए, आप लोग यहाँ बैठे हुए हैं।
अच्छा चलिए गाँव गाँव वासियों से बातचीत कर लेते हैं अपन और पूछ लेते हैं इनसे। राम राम पटेल बा, साफ सफाई को काम कसो कहीं चल रहा है?
चल रहा साहब, बढ़िया चल रहा, कोई दिक्कत नहीं।
कोई दिक्कत तो नहीं है? सरपंच साहब उबे जैसे तो नहीं बोल रहे आप?
हाँ हाँ।
काम नहीं चल रहा, काम चल रहा, कभी नहीं चल रहा तो कहीं कहीं सरपंच ने काम नहीं करो तो।
बहुत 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 बढ़िया काम कियो सरपंच साहब ने, बहुत बढ़िया काम कियो साहब है।
साफ सफाई का मामला में बढ़िया है मामलो।
मामला में साफ सफाई का मामला में
चार बंगी लग रही है। हाँ, गांव में चार बंगी लग रही है।
वाकई में
हाँ,
ट्रैक्टर चला के खुद ले जाए सरपंच साहब,
अच्छा, ट्रैक्टर चालक खुद ले जा सरपंच।
मलबा में फेंकबा
खुद को ट्रैक्टर उनका बुआ जी को ट्रैक्टर ला के साफ सफाई करवाई।
पहला से फर्क दिख रहे हो आप है?
गंज फर्क, गंज फर्क है, गंज गंज ज़्यादा फर्क है
पानी की टंकी में साफ सफाई करके नल चालू करिया। हाँ,
खुश है, खुश है आप सरपंच साहब से?
खुश है, बिल्कुल खुश है, बिल्कुल खुश है।
खुश है भगवान अपन खुश है।
भाई दिक्कत आया तो याद कर जो मारे भी आप।
अशोक सरपंच आज तक नहीं बने तो कहीं को।
साहब। उसका व्यवहार था जब भी तो उसको वोट दिया इतने गांव वाले ने, सबको, सबने कितना वोट दिया दिया उसको।
और मतलब
राजगढ़ जिला में पहला नंबर का जीता है वो।
कहीं का सरपंच कहीं का सरपंच इतना वोट नहीं मिला था, कहीं का सरपंच नहीं मिला था।
खर्ची भी नहीं हो दियो साहब, खर्ची भी नहीं हो दियो उनको, खर्ची भी नहीं हो दियो,
सत्रह सौ।
और बना पैसा,
अच्छा,
हाँ
व्यवहार में ही सत्रह सौ वोट।
हाँ बगन पैसा।
पैसा से वोट मिले, बना पैसा से वोट नहीं मिले इतना, एक रुपयो नहीं खर्च करियो, व्यवहार तो इतनो।
खर्ची खर्ची नहीं करियो उनने, खर्ची नहीं।
तो ये सरपंच साहब का व्यवहार है भाई साहब। और ये गांव वाले बोल रहे हैं। और हम थोड़ा और आगे चलेंगे, गांव की कंडीशन को थोड़ा और दिखाते हैं। प्रयास करते हैं कि राजगढ़ ज़िले का हर एक गांव इस गांव को देखे, राजगढ़ ज़िले के हर एक लोग इस गांव को देखे और कम से कम जो सफाई का जो मामला है, सफाई का जो मुद्दा है, उसमें हमें आगे रह कर के, आगे कदम बढ़ा करके सामने आना चाहिए, जैसे सरपंच साहब आए हैं। और ये पॉजिटिव खबर हम इसलिए दिखा रहे हैं ताकि राजगढ़ वासी भी स्वच्छता को अपनाएं और swachh bharat mission में अपना योगदान दे। इससे पहले कभी राजनीति में कोई पद रहा है भाई साहब आपका?
हाँ, राजनीति में वैसे भाजपा से जिला उपाध्यक्ष हूँ मैं अभी भी फ़िलहाल में। हाँ, पहले भी मंडल उपाध्यक्ष रहा हूँ मैं अनुसूचित जाति मोर्चे मोर्चे से, और आज भी भाजपा से जिला उपाध्यक्ष हूँ। और पहले यूँ swachh bharat mission में ही काम किया है।
अच्छा, मतलब पहले भी आप swachh bharat mission में काम कर चुके हो।
हाँ, swachh bharat mission में जन अभियान परिषद में काम करा और आज जन अभियान परिषद की देन है कि जन अभियान से हमने सारी चीज़ें सीखी और जन अभियान से सीख करके और आज हम इस फाउंडेशन को खड़ा कर पाए यहाँ पे।
क्या बात है सर, आपको सल्यूट है सबसे पहले मेरी तरफ से भी। और सरपंच साहब, जो भी कमियां लगे आप लिस्ट बनवाइएगा, एक दो वादे मैं आपसे ले रहा हूँ, एक दो सुझाव जो मेरे हैं, जो युवा होने के नाते आपको देना चाहता हूँ। हालांकि आप राजनीति में अच्छे पद पर हैं, मुझे सुझाव देने की आदत भी नहीं है, लेकिन आप अच्छे व्यक्ति लगे इसलिए। पंचायत में एक शिकायत पेटी रखवाइएगा, गांववासियों से बोलिएगा अगर जिसका भी शिकायत हो, जिस भी विषय में हो, उसमें चिट्ठी डाल के जाएं। और वो जो, जी बिल्कुल, वो जो चिट्ठी है वो हर सप्ताह खोलें आप और जो जो शिकायतें आएँ उनका निवारण जल्दी से जल्द करने की कृपा करें आप।
सर आप जो बोल रहे हैं हम मान रहे हैं, लेकिन शिकायत की पेटी की वजह हमने पहले एक टोल फ्री नंबर जारी कर दिया है यहाँ पे।
अरे क्या बात है सर।
वो नंबर में ऐसे है कि अगर जो कभी आपको कोई समस्या है तो आप उस जगह का फ़ोटो खींचें और हमें सेंड करें। चौबीस घंटे के अंदर हम आप, आपकी समस्या का समाधान कर देते हैं और किया भी हमने। मैं आपको व्हाट्सअप खोल के दिखा दूंगा, जिन जिन लोगों की शिकायत आई है उन लोगों की शिकायतों का हमने चौबीस घंटे के अंदर निपटान किया है।
मतलब आप एक महीने के अंदर ये सब टोल फ्री नंबर वगैरह आपने एक महीने के अंदर पहले से ही सोच के रखा था आपने?
जिस दिन चुनाव जीते थे ना उस दिन से प्लानिंग हो गई थी, हम जो चुनाव जीते उसके दूसरे दिन नंबर जारी कर दिया था हमने।
अच्छा, ये बहुत अच्छा काम है भाई साहब, टोल फ्री नंबर इन्होंने किए, शिकायत पेटी की जगह डिजिटल तरीके से ये लोग लोगों की समस्या का समाधान करते हैं। और ये स्वच्छ स्वच्छता का जो ये जो कीड़ा है हर किसी सरपंच में होना चाहिए सर, हर किसी सरपंच में होना चाहिए। ये जो swachh bharat mission है ना, इसके पीछे बहुत बड़ा मिशन है। जब आपका गांव साफ रहेगा, स्वच्छ रहेगा तो लोग उस गांव को देखने के लिए आएंगे। हम भी आए हैं और निश्चित तौर पर ये जो ये जो साफ सफाई है, यहाँ पर एक मुझे कमी लगी सरपंच साहब, वो ये है कि डस्टबिन आप जगह जगह पर रखवाइए आने वाले समय में।
सर हाँ बिल्कुल सही बात कहा आपने, डस्टबिन के लिए हमारा कोटेशन रेडी है, कोटेशन तैयार हो गया, कुछ ही दिनों में डस्टबिन आ जाएगी। और एक चीज़ और बता दूं, आज ही मैं आपको दिखा देता हूँ व्हाट्सएप पे कोटेशन भी मैंने गाड़ी का भी तैयार हो गया है। बहुत जल्दी हमारे यहाँ कचरा वाहन भी आने वाला है, कचरा वाहन भी आ जाएगा और डस्टबिन भी बहुत जल्दी आने वाली है। और सबसे विशेष एक चीज़ बता दूँ मैं आपको कि हमारे गांव में अभी हमने आठ दिन पहले एक मीटिंग लिया था, सारे लोगों की, गांव के जितने भी व्यापारी हैं उनकी, और व्यापारियों की जब हमने बैठक ली तो उनसे चर्चा की हमने पॉलीथीन के विषय में। तो व्यापारियों ने कहा कि सर हम बिल्कुल पॉलीथीन बंद करने के लिए तैयार हैं और जब से लेके लगभग हमारे गांव का आज यानी पिचहत्तर परसेंट पॉलीथीन क्लोज हो चुकी है।
अच्छा,
अब दुकानों से पॉलीथीन भी हटा दी हमने, कुछ दुकानों पे दिखाऊंगा जा।
आने आने वाले समय में भाई साहब एक एक और चीज़ है, आने वाले समय में आप वादा कर रहे हैं कि राजगढ़ ज़िले का सबसे स्वच्छ गांव सुल्तानिया रहेगा।
नहीं सर, राजगढ़ ज़िले का थोड़ी ना, मध्य प्रदेश का, पूरे मध्य प्रदेश का टॉप लेवल का गांव सुल्तानिया को बनाएंगे हम लोग।
आपका बहुत अच्छा मिशन है सर, मध्य प्रदेश का टॉप लेवल का गांव राजगढ़ जिले का सुल्तानिया गांव बनेगा, सरपंच साहब वादा कर रहे हैं। तो इसमें देखो लोगों को भी जागरूक करना पड़ेगा आपको, क्योंकि आप अकेले कुछ नहीं कर पाएंगे, लोग भी जागरूक होने चाहिए।
नहीं सर, हम देखो हमारी सबसे बड़ी जो प्लानिंग होती है सबसे पहले वो होती है व्यवहार परिवर्तन करने की। हम लोगों से पहले उनका व्यवहार परिवर्तन करते हैं व्यक्ति का, कि अगर मान लीजिए अगर हमने गुटखा भी खा रहा है, अगर हम लोग कोई व्यक्ति नहीं मानते, विमल पाउच भी अगर खा रहा है, तो जब तक उसमें सुपारी रहती है तब तक आप उसको खा रहे हो। जब सुपारी रहती है जब तक उसको खा रहे हो तो उसको जेब में रख रहे हो आप, सुपारी है जब तक। सुपारी खाली होने के बाद में हम उसको रोड पे क्यों फेंक रहे हैं? हम सुपारी खाली होने के बाद में भी अपनी जेब में रखें और जहाँ पर उचित स्थान दिखता है हमें, ये डस्टबिन वगैरह दिखती है, कोई कूड़ा का ढेर दिखता है, कोई उचित स्थान देख करके हम उसको वहाँ फेंकें, ना कि हम उसको रोड पे फेंकें। और आज उसी की बदौलत है वो प्रयास हमारा रहा, इस गाँव वासियों का प्रयास रहा कि आज पूरे चौक में घुमा के देख लीजिए आपको एक भी।
ये देख लो, कैमरा एक बार घुमा दीजिए यहाँ से वहाँ तक। ये ग्रामीणों की भी जागरूकता का विषय है। सुल्तानिया के ग्रामीण भी इसको और सक्सेस बनाने की कोशिश करें और जब डस्टबिन आप जगह जगह पर लगा देंगे सरपंच साहब, तो निश्चित तौर पर ये सफाई का जो अभियान है ये और भी सफल हो जाएगा।
जी जी बिल्कुल सर। और देखिए कचरे का डिब्बा रखा है वहाँ, अभी फ़िलहाल में दिखाओ उसको उठा के, हाँ वो रख रखा है हमने वहाँ पे।
बिल्कुल, ये देखिए।
अगर यहाँ कुछ ऐसी गंदगी होती है तो लोग खुद इतने मोटिवेट हो चुके हैं लगभग। देखिए अब उसमें छोटे छोटे बच्चों ने चॉकलेट की जो टॉफ़ी खाई होगा ना, टॉफ़ी की पन्नियाँ तक पड़ी हुई है। और हमारा कोई ऐसा स्पेशल तो था नहीं कि हमने कोई आपको बुलाया तो आपको देख करके स्वच्छ कर दिया है। आप ग्रामवासियों से पूछ सकते हैं, हमारे यहाँ बैठे हैं गाँव गाँव के लोग।
नमस्ते भाई साहब, क्या नाम है आपका? साफ सफाई के मामले में कैसा है सुल्तानिया?
चल रही सर, कहीं भी दिक्कत नहीं है।
कोई दिक्कत? आप लोगों को भी सहयोग चाहिए हमें साफ सफाई का मामला में।
नहीं बहुत बढ़िया साफ सफाई का मामला में अच्छो चल रहो।
तो और पर ये हैंडपम्प बिगड़ गया, ये भी सुधर दिया यार। एक बाद पानी चालू कर दियो ना, पानी कम से कम हैंडपम्प में पानी तो पी रहे हम।
अच्छा, महीना भर में मतलब बहुत काम कर दिया है।
अच्छो सरपंच नहीं बने तो हमारे यहाँ।
अच्छा,
हाँ
नहीं एक बात है सर अच्छा कार्यकाल चल रहा है कहीं दिक्कत नहीं है सरपंच साहब अच्छे हैं और साफ़ सफाई भी गली गलियों की अच्छी हो पा रही है गाँव के आसपास की भी अच्छी हो रही है। कहीं दिक्कत नहीं खुश है हम सरपंच साहब से।
उसे बिल्कुल कोई शिकायत हो तो सरपंच साहब को बताना आप।
जरूर।
तो ये सुल्तानिया का भव्य मंदिर है, बजरंग बली के दर्शन आप कर लीजिए। बीच चौक में हम खड़े हैं और इस मंदिर का भी अपना इतिहास होगा, हर हर मंदिर का अपना एक इतिहास होता है। और ये जो साफ सफाई आप देख रहे हैं, ये हनुमान जी के जस्ट सामने का प्रांगण है, ये बाजार है, सुल्तानिया का बाजार है। सरपंच साहब, आप सुल्तानिया का नाम बदलना चाहते हैं, अभी आपने बताया हमें।
साहब सुल्तानिया का नाम क्या है कि हमें थोड़ा सा अजीब सा लगता है। ये माँ बीजासन जो है भैंसवा वाली माता जी है, उनकी पावन नगरी उनका मायका है ये।
अच्छा,
माँ बीजासन का मायका है। और यहाँ पे क्या हुआ था कि माँ बीजासन के पिताजी को संतान नहीं थी। जब संतान नहीं होने पर उनको क्या स्वप्न आया रात में, और जब स्वप्न आया तो उन्होंने कहा कि आप यहाँ काफ़ी जंगल था, यहाँ पे खूब बड़ी बड़ी झाड़ियाँ थी, ये गाँव बसा हुआ झाड़ियाँ थी। तो उनको स्वप्न आया कि आप वहाँ जाओ, जाकर के आप वहाँ खुदाई करो और वहाँ जो निकलेगा आपको वहीं से आपको संतान होगी। तो ये जो हनुमान जी की मूर्ति देख रहे हैं ना आप, ये किसी के द्वारा बना करके बिठाई गई नहीं है यहाँ पे।
अच्छा, ये सदियों से यहीं पे विस्थापित है।
और ये माँ बीजासन मैया जो भैंस वाली मैया है, वो बीजासन मैया के पिताजी ने यहाँ पर के एक करौंदी का झाड़ था बड़ा सा, उसकी कटाई करी और जब यहाँ खुदाई करी मूर्ति ज़मीन से निकली। और जब ये ज़मीन से निकली ना तो ये तब से आज तक लगभग मेरी आज अड़तीस साल की उम्र हो रही है। अड़तीस साल से मैं इस मूर्ति को इतना ही ऊपर देख रहा हूँ। यहाँ क्या है कि पहले काफ़ी इतनी इतनी गहरी जगह थी, लेकिन इतनी इतनी गहरी जगह का वो भराव होकर के ये इतना ऊपर आ गई। लेकिन ये खासियत है कि ये मूर्ति आज भी उतनी ही ऊपर है हनुमान जी का स्थान जो है। नहीं तो यह तो अब तक इतना नीचे चला जाना चाहिए था, लेकिन ये पता नहीं क्या चमत्कार है इनका कि ये ऑटोमेटिक ऊपर उठ जाती है।
ऊपर उठ जाती, मतलब नीचे नहीं रहती, इतनी पूर्णी होने के बाद भी नहीं रहती।
और यहाँ पे क्या है, एक बार हमारे गाँव वासियों ने एक डगाल काटी थी झाड़ की, तो इसी पेड़ की, पीपल के पेड़ की, हाँ पीपल के पेड़ की डगाल काटी थी। ये पीपल के पेड़ के गोड़ में ही बैठे हुए हैं हनुमान जी। तो ये जो पीपल के पेड़ की जब डगाल काटी थी ना, तो यहाँ पर एक ऐसा भी चमत्कार था हमारे यहाँ का कि वो डगाल काटते काटते लोग ऊपर लटक गए थे, काटने नहीं दी उनको। और जब उन्होंने क्षमा प्रार्थना करी तब जाकर वापस ये जो वो नीचे उतर पाए, नहीं तो नीचे नहीं उतर पाए, तो ऊपर लटक गए थे उस पर।
अच्छा जी।
हाँ, तो इतने बड़े चमत्कार है यहाँ के। और आज भी हमारे बताऊँ, आप जो मांगते हैं लगभग मिलता है। मैं खुद विश्वास नहीं करता था इन चीज़ों पे, लगभग मैं यार मैं खुद नास्तिक व्यक्ति था, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लगा है इस चुनाव से कि मेरे गांव के लोग कहते रहते तू कहीं मत जा हनुमान जी के यहाँ जा। और रियली मैंने जब आज हनुमान जी के शरण में जब मैं आया, मैं रियली कह रहा हूँ कि मुझे भरोसा नहीं था, मेरा समय इतना ख़राब चल रहा था कि मैं करता क्या था, होता उल्टा था। लेकिन जब मैं इस
आप गांव के प्रधान हैं और बजरंगबली जो है वो आपकी हर मनोकामना पूरी करे और आप और ऊंचाइयों तक जाएं, हमारी भी शुभकामनाएं हैं। थोड़ा सा और अंदर चल के देखना चाहते हैं। और ये जो गांव है सुल्तानिया है, एक बार आपको दिखा देते हैं राजगढ़ के लोगों की राजगढ़ का सबसे स्वच्छ गांव। और सरपंच साहब बोल रहे हैं कि हम इसको मध्य प्रदेश का सबसे स्वच्छ गांव बनाना चाहते हैं। और एक तरफा इनकी जीत हुई थी और एक महीना इनको पदभार ग्रहण किए हुए हो गए हैं। और एक महीने के भीतर आप सामने देख लीजिएगा कि क्या प्रॉपर नालियाँ बनी हुई है और साफ सफाई जो है वो चकाचक है एकदम, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और हम भी चाहते हैं कि जो राजगढ़ के लोग देख रहे हैं कम से कम वो अपने सरपंचों तक इस वीडियो को पहुंचाएं ताकि सरपंच इनसे ज्ञान ले सके कि किस तरह से सुल्तानियों को, सुल्तानिया को इन्होंने मिशन बनाकर पदभार ग्रहण करने के एक महीने के भीतर स्वच्छ गांव बनाया है। और आने वाले समय में सरपंच साहब बोल रहे हैं मध्य प्रदेश का सबसे स्वच्छ और सबसे चकाचक गांव बनेगा।
बिल्कुल साहब, बिल्कुल हमने मिशन बनाया और मध्य प्रदेश का गांव नंबर वन बनाना ही है, क्योंकि मैं बताऊं आपको रियली में कि मेरे को रात को भी नींद नहीं आती है। हाँ, मेरे को है ना इतने बड़े ख्वाब मैंने संजो रखे हैं इस गांव के प्रति कि मैं रात को जब सोता हूँ ना तो लगभग लगभग मेरे को प्लानिंग करते करते एक बज जाती है कभी कभी।
अच्छा जी।
मतलब क्या करना है क्या नहीं करना है, मैं सुबह क्या करना है मुझे उसका पहले मैं रात को ही डिसाइड करता हूँ सारी चीज़ें। अभी कुछ जगह हैं गंदगी हमारे यहाँ, वो ऐसी जगह है कि जो हम सारा गांव का कचरा इकट्ठा करके वहाँ हमने स्टोरेज बना रखा है। तो अभी वहाँ हमने गंदगी को एक जगह इकट्ठा कर रखा है, वही मात्र पूरे गांव में तीन जगह गंदगी मिलेगी आपको। उसके लिए भी नाडेप वगैरह का हमारे यहाँ मंजूरीकरण हो गया है, टी एस वगैरह जारी हो गई है। तो अभी जैसे हम तुरंत वहाँ नाडेप बना के उसको तैयार कर देंगे। और मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि आप लगभग यानी सिर्फ एक महीना का और मौका दीजिएगा मेरे को।
बिल्कुल भाई साहब,
एक महीने बाद अगर जब आप इस सुल्तानिया में आकर के देखोगे ना तो यहाँ की चकाचौंध आपको पूरी पूरी अलग मिलेगी।
बिल्कुल भाई साहब, हम मौका ज़रूर देंगे। लेकिन एक और मेरा अभी मुझे याद आया, गांव में जब एंट्री करते हैं, जब रोडियाँ बनी हुई है गांव में, तो यदि वो रोडियाँ हटवा करके अब एक निश्चित जगह तो करनी पड़ेगी उसकी, क्योंकि किसान कहाँ पर गोबर डालेगा उसका, कहाँ पर खाद डालेगा, तो एक सरकारी जगह आप सेंशन करवाइएगा सरकार से, और वहाँ पर सारे गांव वालों की एक ही जगह पर रोडियाँ अगर हो जाए तो जो गांव की सुंदरता है वो और बेहतर हो जाएगी।
हमने उसके लिए ग्रामवासियों के साथ बैठ करके एक मीटिंग लिया था। मीटिंग में हमने ग्रामवासियों से यही बात की थी कि रोडिया का क्या किया जाए। तो ग्रामवासियों ने भी सुझाव दिया हमें कि कुछ लोगों ने तो कहा कि हम पर्सनल निजी जगह में कर लेंगे, कुछ तो निजी जगह में हो जाएगी, कुछ मनरेगा के अंतर्गत ऐसा आता है कि वो अपना खुद का नाडेप बना सकता है, तो अस्थायी रूप से उनका नाडेप बनवा देंगे हम, तो रोडिया कुछ उसमें कवर हो जाएगी। उसके बावजूद में बाई चांस अगर सामूहिक अगर कूड़ादान बचता है, रोडिया बचती है, तो उसके लिए फिर हम बैठे हैं। हम क्या करेंगे कि जो अभी गवर्नमेंट से नाडेप हमने मंजूर करवाएं उसके लिए सार्वजनिक स्थान पे हम नाडेप बनवा देंगे, तो जो भी कचरा आएगा हम उसमें डलवा देंगे।
मतलब आपकी तरफ से भरपूर प्रयास रहेगा।
प्रयास के सर कहानी हमने कहा हमको रात को नींद नहीं आती है। हमारे पूरी टीम, हमारे सारे युवा हैं, आज के टाइम पे जो इतने मेंबर बने सब युवा बने हैं, और सारे युवा बैठ कर के हमेशा यही प्लानिंग चलती है कि गांव को कैसे स्वच्छ करें, कैसे नंबर वन पे लाएं गांव को।
क्या बात है सर, आपके इस मिशन के लिए हम शुभकामनाएं देते हैं। आधे से ज़्यादा जो है हम गांव का भ्रमण कर चुके हैं और एक बार कैमरा घुमा करके आप देखिएगा, ये देखिएगा एकदम साफ और स्वच्छ। सरपंच साहब ने बोला है कि दो चार जगह गंदगी है, वो भी जो गांव के स्टॉक।
वो स्टॉक स्टॉक बना रखा, हाँ कचरा स्टॉक बना रखा हमने, वो कचरा स्टॉक की वजह से वहाँ पे है।
हाँ
तो वो अभी फ़िलहाल में नाडेप की तैयारियाँ चल रही है हमारी। नाडेप जब तैयार हो जाएगा तो वो स्टोरेज जो है वो भी उसमें चला जाएगा।
चलिए बिल्कुल भाई साहब, आने वाले समय में भी बुलाइएगा और हो सके तो गांधी जयंती पर हम एक बार और आपके गांव में आएंगे ताकि लोगों को दिखाया जा सके कि स्वच्छ भारत जो मिशन है वो राजगढ़ के हर किसी गांव के हर किसी सरपंच को पूरा करना चाहिए।
और मैं तो आपसे निवेदन चाहता हूँ, कभी भी आए ना तो आज तक तो अपना खैर जानते थे एक दूसरे को, लेकिन इतनी पहचान नहीं थी। लेकिन मैं आपसे एक निवेदन करना चाहता हूँ कि आप जब भी आएँ इस गांव में अचानक एंट्री करें, मेरे को बता के ना आए।
बिल्कुल अचानक ही आऊँगा और आकस्मिक ही आऊँगा भाई साहब।
कारण क्या होता है कि अगर लोगों को यूँ लगता है कि नहीं यार बता के गए होंगे तो इन्होंने पूरे गांव में साफ सफाई करवा दी होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। आप अचानक जब चाहे, हम यहाँ रहे ना रहे, आप जब भी चाहे आपका स्वागत है इस गांव के अंदर आप एंट्री कर सकते हैं और इस गांव की पूरी जो पोजीशन है उसको कैप्चर कर सकते हैं।
बिल्कुल भाई साहब से वादा कर रहे हैं कि किसी दिन अचानक आएंगे और अचानक से भी यही साफ सफाई मिलती है कि नहीं मिलती है ये राजगढ़ के ज़िले वासियों की, क्योंकि हमारी जो पहचान है उसमें कोई खोट नहीं है भाई साहब। पहली चीज़ ये है। दूसरी चीज़ ये है कि हम किसी से पैसा नहीं लेते हैं, फ्री में पत्रकारिता करते हैं, राजगढ़ के लिए करते हैं। राजगढ़ वासियों से हम पेट्रोल का तक पैसा नहीं लेते हैं और इसलिए नहीं लेते हैं ताकि हमारी विश्वसनीयता बनी रहे। फ्री जर्नलिज्म को जो लोग सपोर्ट करते हैं, जो लोग समझते हैं, वो हमें पेट्रोल का पैसा कभी कभार पकड़ा देते हैं तो हम मना भी नहीं करते हैं। इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि राजगढ़ के जो लोग हैं वो बहुत ही प्यारे हैं, लेकिन राजगढ़ जो है वो बहुत पिछड़ा हुआ भी है। मध्य प्रदेश का सबसे स्वच्छ गांव सुल्तानिया के लोग भी इसमें जो सहयोग देंगे तभी ये बन पाएगा। सुल्तानिया के जितने लोग हैं, सरपंच साहब के कंधे से कंधे मिलाइए, आपके घर का कचरा जो है, कचरा गाड़ी बहुत जल्दी आ जाएगी, डस्टबिन बहुत जल्दी लग जाएंगे और आने वाले समय में ये गांव चमचमाएगा। और नहीं चमचमाता है तो हमारा नंबर सार्वजनिक हम रखते हैं, सरपंच साहब से भी आप ले लीजिएगा और हमें बुलाइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा।